तो एक नई वीडियो में दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं Hyundai i20 के स्पोर्ट्स वेरिएंट को Kia Sonet के HTK variant के साथ में। यहाँ पर दोस्तों इन दोनों ही गाड़ी की जो Price है वो यहाँ पर आपको बिल्कुल बराबर देखने को मिलती है। तो इस वीडियो में दोस्तों हम इन दोनों ही गाड़ी की Price, इंजन स्पेसिफिकेशन, Dimensions और सभी Features को आपको कंपेयर करके बताएंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लें और पास वाले बेल आइकन को भी जरूर से दबा लें। हमेशा की तरह दोस्तों शुरुआत करेंगे हम इन दोनों ही गाड़ियों की Price, इंजन स्पेसिफिकेशन और Dimensions के साथ में। Price की अगर हम बात करें तो Hyundai i20 का स्पोर्ट्स वेरिएंट सात लाख उनसठ हज़ार रुपये में मिलता है। वहीं आपको Kia Sonet का HTK variant भी सात लाख उनसठ हज़ार रुपये में मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियों की Dimensions की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आप इन दोनों ही गाड़ियों की Dimensions देख सकते हैं। लंबाई यहाँ पर आपको बिल्कुल बराबर मिल जाती है three double nine five M M की। चौड़ाई यहाँ पर आपको पंद्रह एम एम की ज़्यादा मिलती है किया की सोनेट में। वहीं अगर हम हाइट की बात करें तो Kia Sonet में आपको हाइट भी ज़्यादा मिल जाती है वन फोर्टी टू एम एम की, क्योंकि एक सब कॉम्पैक्ट एसयूवी की कैटेगरी में आती है। व्हील बेस की अगर हम बात करें तो एट्टी एम एम का व्हील बेस यहाँ पर आपको Hyundai की i20 में ज़्यादा मिल जाता है किया की सोनेट से। बूट स्पेस दोस्तों यहाँ पर आपको किया की सोनेट में ज़्यादा मिल जाता है 81 लीटर का। Hyundai की i20 में आपको 311 लीटर का बूट स्पेस दिया गया है। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर हम बात करें तो Kia Sonet में आपको 45 mm का ग्राउंड क्लियरेंस भी ज़्यादा मिल जाता है Hyundai की i20 से। टायर साइज की दोस्तों अगर हम बात करें तो आर सिक्सटीन इंच के टायर है यहाँ पर आपको इन दोनों ही गाड़ियों के अंदर मिल जाते हैं। Hyundai की i20 में आपको one ninety five fifty five R sixteen inch के टायर दिए गए हैं। वहीं Kia Sonet में आपको one ninety five sixty R sixteen inch के टायर मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ी में मिलने वाले इंजन स्पेसिफिकेशन की अगर हम बात करें तो वन पॉइंट टू लीटर का पेट्रोल इंजन यहाँ पर आपको इन दोनों ही गाड़ियों के अंदर दिया गया है। 83 PS की पावर यहाँ पर आपको मिलती है जो कि बराबर दी गई है। 115 एनएम का टॉर्क भी दोस्तों यहाँ पर आपको बिल्कुल बराबर मिल जाता है इन दोनों ही गाड़ियों के इंजन के साथ में। माइलेज की अगर हम बात करें तो 20.35 kmpl की माइलेज Hyundai की i20 में क्लेम की जाती है और वहीं Kia Sonet में मिलने वाले 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ में 18.4 kmpl की माइलेज क्लेम की जाती है। फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन यहाँ पर आपको इन दोनों ही गाड़ियों के अंदर मिल जाता है। वहीं Hyundai की i20 में आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ साथ सीवीटी ट्रांसमिशन भी मिल जाता है जो कि Kia Sonet में मिलने वाले 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ में नहीं मिलता है। तो ये तो होगी दोस्तों इन दोनों ही गाड़ी की Price, इंजन स्पेसिफिकेशन और Dimensions के बारे में बात। अब हम बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों के एक्सटीरियर और इंटीरियर के बारे में। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे Hyundai i20 के एक्सटीरियर डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पर अभी आप फ्रंट प्रोफाइल Hyundai i20 के स्पोर्ट्स वेरिएंट की देख सकते हैं। फ्रंट में यहाँ पर आपको बड़ी सी ब्लैक कलर की ग्रिल दी गई है। हेलोजन हेडलैम्प भी यहाँ पर आपको इस वेरिएंट में मिलते हैं। प्रोजेक्टर फॉग लैम्प भी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं और LED day time running light भी यहाँ पर आपको दी गई है। i20 की साइड प्रोफाइल दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं। बॉडी कलर के डोर हैंडल यहाँ पर आपको मिलते हैं और ओआरवीएम भी यहाँ पर आपको बॉडी कलर में ही दिए गए हैं और जो टर्न इंडिकेटर है वो भी यहाँ पर आपको ओआरवीएम के ऊपर ही देखने को मिल जाते हैं। विंडो के ऊपर यहाँ पर आपको क्रोम की लाइन देखने को मिलेगी और 195 55 16 इंच के यहाँ पर आपको स्टील व्हील मिल जाते हैं, जो कि एलो व्हील नहीं है, लेकिन स्टील व्हील यहाँ पर आपको मिलते हैं। रियर प्रोफ़ाइल में यहाँ पर आपको एलईडी टेल लैंप दी गई है, जो कि Kia Sonet में नहीं मिलती है। इंटीरियर की अगर हम बात करें तो ऑल ब्लैक इंटीरियर दोस्तों यहाँ पर आपको Hyundai की i20 में मिल जाता है। उसी के साथ में यहाँ पर आपको Hyundai की i20 में टच स्क्रीन सिस्टम भी देखने को मिल जाता है स्पोर्ट्स वेरिएंट में। अब दोस्तों हम बात करते हैं Kia Sonet के HTK variant के एक्सटीरियर और इंटीरियर के बारे में। अभी दोस्तों यहाँ पर आप Kia Sonet के HTK variant की फ्रंट प्रोफ़ाइल देख रहे हैं, जहाँ पर कि आपको ब्लैक कलर की सिग्नेचर ग्रिल मिलती है किया की और सिल्वर एसेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। HTK variant में भी दोस्तों यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प भी दिए गए हैं और कोई भी फॉग लैम्प यहाँ पर आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलता है और एलईडी डीआरएल भी यहाँ पर आपको नहीं मिलती है। बम्पर में यहाँ पर आपको सिल्वर कलर की स्किड प्लेट मिल जाती है Kia Sonet के अंदर। अब बात करते हैं साइड प्रोफ़ाइल के बारे में। Kia Sonet की साइड प्रोफ़ाइल में दोस्तों यहाँ पर आपको स्टील व्हील मिलते हैं with full wheel cover, body colour के डोर हैंडल दिए गए हैं और ओआरवीएम भी बॉडी कलर में ही दिए गए हैं। लेकिन इसमें दोस्तों आपको टर्न इंडिकेटर ओआरवीएम के ऊपर देखने को नहीं मिलते हैं और साइड बॉडी क्लेडिंग यहाँ पर आपको मिल जाती है Kia Sonet के HTK variant में। वहीं अगर हम रियर प्रोफ़ाइल की बात करें तो रियर में आपको हेलोजन टेल लाइट दी गई है, एलईडी टेल लाइट नहीं मिलती है, रूफ माउंटेड एंटीना यहाँ पर आपको मिल जाता है और सिल्वर कलर की स्किड प्लेट रियर में भी आपको दी गई है। इंटीरियर की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आप Kia Sonet के HTK variant का इंटीरियर देख सकते हैं। ऑल ब्लैक इंटीरियर यहाँ पर आपको मिलता है, सिल्वर एसेंट यहाँ पर आपको इंटीरियर में दिए गए हैं। लेकिन यहाँ पर आपको टू डिन का म्यूज़िक सिस्टम इंटीरियर में देखने को मिलेगा Kia Sonet के HTK variant में। तो ये तो हो गई दोस्तों इन दोनों ही गाड़ी की सभी एक्सटीरियर और इंटीरियर के बारे में बात। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे इन दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले सभी फीचर्स के बारे में। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे इन दोनों ही गाड़ियों के कॉमन फीचर्स के बारे में और उसके बाद में हम बात करेंगे इन दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले यूनिक फीचर्स के बारे में। सबसे पहले हम कॉमन सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको इन दोनों ही गाड़ियों के दोनों ही वेरिएंट में डुअल फ्रंट एयरबैग मिल जाता है, एबीएस विथ ईबीडी मिल जाता है, सीट बेल्ट वार्निंग का फीचर मिल जाता है, हाई स्पीड अलर्ट का फीचर मिल जाता है, रिवर्स पार्किंग कैमरा यहाँ पर आपको मिल जाता है, सेंट्रल लॉकिंग का फीचर भी यहाँ पर आपको मिल जाता है, speed sensing auto door lock का फीचर भी यहाँ पर आपको दिया गया है और चाइल्ड सेफ्टी लॉक का फीचर भी यहाँ पर आपको इन दोनों ही वेरिएंट में मिल जाता है। तो ये सभी बेसिक सेफ्टी फीचर्स यहाँ पर आपको इन दोनों ही गाड़ी के दोनों ही वेरिएंट में मिल जाते हैं। अगर हम बात करें इनमें मिलने वाले common comfort and convenience features के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों आपको दोनों ही गाड़ियों के अंदर कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के लिए मैनुअल एयर कंडीशनर दिया गया है और रियर एसी वेंट्स भी यहाँ पर आपको दोनों ही गाड़ियों के अंदर मिल जाते हैं। Front and rear power windows यहाँ पर आपको मिल जाती है, मतलब कि ऑल फोर पावर विंडोज यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में दी गई है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओआरवीएम का फीचर भी आपको दोनों ही वेरिएंट में मिल जाता है। ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट मिल जाता है मोबाइल चार्ज करने के लिए। ड्राइवर आर्मरेस्ट यहाँ पर आपको दिया गया है। फ्रंट सीट के हेडरेस्ट यहाँ पर आपको एडजस्टेबल दिए गए हैं दोनों ही वेरिएंट में। फुल फोल्डिंग रियर सीट का फीचर भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। Cup holder and bottle holder यहाँ पर आपको ऑल फोर डोर के अंदर दिए गए हैं। सन ग्लास होल्डर यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में दिया गया है और रिमोट सेंट्रल लॉकिंग भी यहाँ पर आपको मिल जाती है। बात करें इन दोनों ही गाड़ी में मिलने वाले म्यूजिक सिस्टम के बारे में तो i20 में दोस्तों आपको 8 इंच का टच स्क्रीन सिस्टम दिया गया है, जिसके साथ कि आपको एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो का फीचर मिल जाता है। A M, F M, Bluetooth की कनेक्टिविटी यहाँ पर आपको मिल जाती है। और Kia Sonet के HTK variant में आपको टू डिन का म्यूजिक सिस्टम दिया गया है, जिसके साथ भी दोस्तों आपको A M, F M, U S B, aux और ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी मिल जाती है। दोनों ही वेरिएंट के अंदर आपको स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल भी दिए गए हैं। Hyundai की i20 में कुछ इस तरह का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिल जाता है और Kia Sonet में भी दोस्तों आपको सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है HTK variant में। अब दोस्तों हम बात करते हैं इनमें मिलने वाले यूनिक फीचर्स के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे Hyundai की i20 में मिलने वाले यूनिक फीचर्स के बारे में। वो फीचर जो कि आपको Kia Sonet में नहीं मिलते हैं लेकिन i20 में मिल जाते हैं। i20 में आपको tilt and telescopic steering wheel का फीचर मिल जाता है। Sonet में आपको सिर्फ टिल्ट एडजस्टमेंट ही देखने को मिलता है। Reverse parking camera with guideline का फीचर यहाँ पर आपको दिया गया है। कूल्ड ग्लव बॉक्स यहाँ पर आपको मिल जाता है। LED day time running light यहाँ पर आपको दी गई है और प्रोजेक्टर फॉग लैम्प भी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं Hyundai की i20 में। 8 इंच का टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल ORVM का फीचर भी यहाँ पर आपको दिया गया है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM का फीचर तो आपको दोनों ही वेरिएंट में मिल जाता है। रियर डिफोगर यहाँ पर आपको मिलता है i20 में और टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम का फीचर भी आपको i20 में मिल जाता है। तो ये सभी वो फीचर है दोस्तों जो कि आपको Hyundai की i20 के स्पोर्ट्स वेरिएंट में मिलते हैं, लेकिन Kia Sonet के HTK variant में नहीं मिलते हैं। अब बात करते हैं Kia Sonet के HTK variant में मिलने वाले यूनिक फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको फीचर के मामले में Kia Sonet के HTK variant में Hyundai i20 से ज्यादा फीचर नहीं मिल पाते हैं, लेकिन कुछ चीजें हैं जो कि आपको Hyundai i20 से Kia Sonet में ज्यादा मिल जाती है। जैसे कि यहाँ पर आपको ज्यादा ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है Kia Sonet में, Hyundai की i20 से ज्यादा बूट स्पेस मिल जाता है, ब्रेक असिस्ट का फीचर यहाँ पर आपको मिल जाता है और सेमी लेदर सीट यहाँ पर आपको Kia Sonet में मिल जाती है। तो ये सभी फीचर यहाँ पर आपको Kia Sonet के HTK variant में मिल जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हमने इन दोनों ही गाड़ी में मिलने वाले सभी फीचर के बारे में एक्सप्लेन करके आपको बता दिया है, जिससे कि आप बेहतर डिसीजन ले पाएं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करें।